गाइस कैसे हैं आप लोग आई होके बहुत अच्छे हैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहा हैं सुबह मैं रिडिंग नहीं लेकर आई बिल्कुल रस्ट मोड में थी कोई बात नहीं अब लेकर आ गई हूँ आपके पार्टनर की ही एनर्जी चेक करूंगी गाइस ब Labor में आ Lubकु जीजएं कारट में आती हैां अठी हैं आपको मोडेवेट करती हैं आपको आगे बढ़ाने के लिए ठीके ना चलिए इन काट से देखेंगे आज हम काफी ताइम से नहीं देखा149 आपके पार्टनर की इनर्जी क्या है प्लीज बताएज ताकि एक कि मेरे ज कि दो काट तीन काड आ गया है कि डिवाइन फेमिनाइन वन डे ओके क्लेंगिंग तो यह एनर्जी इसलिए है कुछ की एनर्जी आ रही है यह एनर्जी तो रोजाना शिफ्ट होती ना गाइस इसलिए तो मैं देखती हूं रोजाना रॉनिंग यहिस कुछ लोग आप लोग न ओवर थिंकिंग बग्रहे इसलिए आपके Partner जो है बहुद जादा ओवर थिंकिंग कर रहे है आपको एक न एक दिन वो ये प्यार भरी energy send करेंगे बट करहें भोको आ होग मेन है ना एंडать feminine energy divine feminine यानि कि है आप बहुत से जो आप एले आप पर आपके पार्टनर कहीं ना कहीं आपको प्लॉक किंग यह कुowy रिसंट वाज किया है आपको वॉइड किरें के आप अप से दूर जाने की कोशिश कर रहे हैं आपको लग रहा है कि इसने पीम को ब्लॉक कर दिया फिर ओन favourite एंज कुअ weekends की तूड जाने की एक तरह से अपने आपको पुश करना दूर जाने के लिए तो यह अपि यह में आप रहे जो लेकिन आपकी जो उनके अंदर शूम सबमान केथिए क्षए न सब्सक्राइब यह ना टो इटो ότι फेमेन अदर एंडरल की जो में ना इसा नहीं होता है ब्लॉक करके भी एनर्जी तो एनर्जी है ना फोन ही तो ब्लॉक किया है वैसे तो तुम्हें एक दूसरे से कम भी आपशे पर अर्फ ढशेँ से अ credit आप से हो जो करना जाते हैं यृज Hin उनको उक्षिचों làm मैं वैं क्यों वह ओतार आओं यार वैंसे बात नहीं करते हमाने गते कायाना कag ब्लकुमत आपको बात करण करो आप इंद in दे आपको याद करो आप जाता बरता है यह झेन होगा धे रहती है तो क्या है आपके पार्टर क्या के गड़ते हैं कि क cheating बिल्कुल इंविजीबल होगा है पता ही नहीं कहा है भ्लॉक कर पड़िषांद बोद मि निघे तो यह अपने पर एक्ट की निजा dus यह अव्Arthur कोजिंड तो जो अपने पर बत कर रहें हैं इसEverything कि बात करेंगे जो ऑफ थो कर रहे हैं च्में लाएं को निजeless बट चाहिए बात करेंगीники मेल में इंदर इ Wars नहीं बात रही हों तो पृष है कि क्रेविंग कुरशी है यहाँ पर है कि मेरे को मिल जाए मेरे डिवाइन second में इन इन मिल जाए फिर आप से बात भी करना चाहते है कि यार फिर किसी दिन कुशिश करते हैं रणग कर रहे हैं कुछ केパाटनर यहां पर प्रीक है यह चीज हो रही है और अपने अप अंदर से खाली है उनको वह चीज़ खाली जगह है वह खाली स्थान भरना है। किस से अपनी divine feminine से वो energy से भरना है लेकिन वो प्यार वाली energy उनके अंदर क्या होती है इंबैलेंस होती है, इंबैलेंस होती है तो वो अपने आपको क्या करते हैं, भागते हैं, अपने आपको महां से भगाते हैं, उस एनर्जी से अपने आपको दूर लेके जाते हैं, तो वो लेकिन दूर नहीं हो पाते हैं, फास्ट में अठके रहते हैं, त्रिशंकू की तरह, hanged man की energy में रहता है तो guys यह है कुछ की partner की energy बहुत weird सी है क्योंकि solar eclipse के बाद यह energies हैं बहुत heavy energies हैं लोग को बहुत अपने घर से trigger मिल रहे होंगे बहुत आप लोगों को भी बता रही हूँ जो मेरे viewers है बहुत overthinking कर रहे हैं बहुत missing वाली energy है अपने partner को आप लोग बहुत याद कर रहे हैं इस time पर बहुत missing वाली energy है बहुत overthinking चल रही surface हो रहे हैं बहुत सारी issues past के इसने मेरे साथ ऐसा किया अब ऐसा किया और आप चाह रहे हैं कि यह release करूं बटा को कहीं release नहीं हो पा रहा है बट आप meditation करो शान्त होके बैठ जाओ music लगाओ अकेंजल माइकल music लगाओ और वो वाला meditation है बिलकुल कीजिए आप लोग शान्त होके बैठी अकेंजल माइकल को invoke कीजिए बोलिए अकेंजल माइकल प्लीज इससे मुझे बाहर निकालिए blue color की candle जलाइए और अपना meditation कीजिए आकेंजल माइकल को जो आपको बोलना है release करने के लिए बोलिए energy कट करने के लिए बोलिए energy वो कट करेंगे ठीक है आपको मैंने बता दिया ठीक ओके चलिए तो ये energy मेरे को किशकी आ रही है कुछ के जो पार्टनर है बहुत faith उनको है और काफी manifest कर रहे है अपने पार्टनर को किसी भी तरीके से कि भाई ये जो दिल है ये मेरा नहीं है ये उसी का है मेरे पास और ये धड़क रहा है आपकी हमेशा याद आती है overthinking कर रहे है expect कर रहे है आपको और अपने life में लाने के लिए faith उन्हें है आप पर manifest आपको कर रहे है 24 घंटे ठीक है ये भी energy है लेकिन ये भी energy है ये energy साथ सा चलती है उपर नीचे उपर नीचे चलती है कभी ये सोचते हैं तो कभी ये सोचते हैं आप उनको chase करना छोड़ दो guys अपनी growth पर ध्यान दो अपने inner work पर ध्यान दो manifest करो अच्छी चीज़ों को अपनी growth के लिए अपने partner को manifest क्यों कर रहे हो अपने partner को manifest आप अपने को ही manifest कर रहे हैं तो आप तो हो ही खुद है ना आप ही अपने twin flame हो आप ही अपने soulmate हो तो एक ही टाली के तो आप एक ही तो हो एक ही टहनी के दो fool है ना तो आप ही हो और एक fool का आधा यानि आप ही हो तो थोड़ा सा difference है देखो soulmate 10 to 1 flame में मैंने आपको पहले बता रखा मेरी वीडियो देखो उसमें है यह चीज़े होती है आप divine feminine होते हो और आपको यह journey मिली होती है आप इस चीज़ को lead करते हो journey को अपनी partner को evolve करने के लिए लेकिन आपको इसका मतल़ यह नहीं कि आप उसको energy दो बार बार energy मत दो energy दोगे तो वो boost up हो जाएगा और आप से फिर भागेगा आपको उसको तो मिल गया ना खाना पेट भर गया ना उसका दो वो पेट भर गया तो उसको खाना थोड़ी ना मिले अब खाना खाने का मन थोड़ी न करेगा इतना भी मत भरो कि उल्टी कर दे ना वो trigger होता है वो trigger फिर मिलता है आपको तो बिल्कुल balance रहो अपने फोकस रखो जब कितना कि भूके को भूग लगती तो भाग के आता है तो यह energy में रहो ठीक है यह energy रखो बागी universe पे छोड़ दो भाई ठीक है तो और देखते है second chance बिल्कुल आप reconciliation की energy है याँ पर कुछ लोग जो मेरे viewers है divine feminine की energy है आपने उपर पूरी तरह से focused हैं वोनों ने छोड़ दिया universe पे सब कुछ छोड़ दिया भाई आप करो universe जो करना है हमने तो छोड़ दिया सब कुछ आप पर और आप divine से merged हो आप universe पे पूरी तरह से surrendered हो तो बिल्कुल ये opportunity आपको second chance याँ नि मिलेगा और ये universe आपको देंगे shocking जो भी आपके partner की turmoil situation है जो भी trouble unexpected जो चीजें उनके साथ हो रही है तो वो चीजें उनको बहुत परेशान कर रही हैं आप इनको justify भी कर लेते हैं थोड़ा सा फटा फट ठीक है escaping and shallow क्यों आया है yes वो आप से आप अपने को खाली समझ रहे हैं बट आप से बात करना चाहते हैं लेकिन क्या क्या करें ideas तो बहुत आ रहे हैं बुद बुरियत हो रही है आप से दूर भाग रहे हैं बट आप से बात भी करना चाहते हैं है ना लेकिन energy क्या है आप से reconciliation की आप से बात करना चाहते हैं देखो यह card आया तो यह card क्या कहता है यह card कहता है कि भई आपके turn flame है soulmate है transparency है रिष्टे में आपके partner भी समझते इस चीज़ को एक मिन का यह सापको दिख रहा है divine feminine and longing क्यों आया है divine feminine and longing यहां पर आया है बिल्कुल आपको commitment देने की तैयारी में है कुछ लोगों के जो partner है और बिल्कुल इस energy में है वो यह देखो दोनों ही king of pentacles and king of cups बिल्कुल आपके लिए बहुत emotionally attracted है बिल्कुल आपके तरफ प्यार भला भला कह रही हूं भला ही हो आपका सबका प्यार भरा प्याला जो न वह आपको देना चाहते हैं मतलब कि emotionally attracted है और unconditional प्यार से भरे होए आपके लिए अच्छा सोच रहे हैं बिल्कुल प्यार की लहरें जो हैं हिलोरे मार रही हैं उनके दिल में बहुत भर-भर के mature हो गए हैं आपके लिए सोच रहे हैं एक offer देना चाहते हैं बार-बार यह आ रहा हैं बिल्कुल यह एक offer आपके लिए लेके आ रहे हैं कुछ लोगों के लिए हैं यह energy फिफ्टी से सिक्स्टी परसंट लोगों के लिए energy है जो बहुत evolved हो चुके हैं ascend हो चुके हैं इस चर्णी में बहुत अच्छे से focused हैं एंड आपके लिए बार-बार सोच रहे हैं overthinking कर रहे हैं one day and hoping क्यों आया है आगे जैं माइकल प्लीज बताइए one day and hoping क्यों आया है को प्लीज बताइए क्यों आया है क्यों आया है ओके तो one day and hoping इसलिए आया है क्योंकि बात तो करना जाते हैं आपको manifest कर रहे हैं कहीं ना करें third party में उल्जह होएं इसलिए कह रहे हैं चलो भाई फिर कभी जब इससे छुटकारा मिलेगा तब जाके, या कुछ जो सिंगल है, ओργे पार्टर वो थिर पार्टि में वैसे हैं, यह थिर पार्टि का इंजार कर रहे हैं, वो भी चाहते हैं स्थिर पार्टि से निकलना, कुछ ना कुछ लोगों उसमें धिमाग को ना, मैनिप्लेट कर रखा है थर्ड पार्टी ने इस विज़े से आपको बहुत प्यार से वो मैसेज देना चाहते हैं बट कही न कई वो थर्ड पार्टी वो नेगिटिविटी उनकी अंदर फिर से वो मैनिप्लेशन शुरू हो जाता है और वो रोक जाते हैं आपकी तरफ आने से ये कारण है तब ही मैं समझूं ये क्यों हो रहा है कना चाहते हैं बट another day क्यों आ रहा है expect कर रहे हैं faith है manifest कर रहे हैं बट कही न कई थर्ड पार्टी बीचमे है negativity यानी third पार्टी यानी negativity बीचमे है एक और कार्ड लेती हूं उसमें यह साब से शादी करना चाहते हैं बट कही ना कही थर्ड पार्टी बीच में है नेगिटिविटी बीच में है बट वो हटेगी और आपके बारे में सोच रहे हैं ओर तिंग आपके बारे में ही कर रहे हैं यह 11-11 यानि की ट्विट फ्लेम कनेक्शन में हैं आप गाइस आपके ट्विट आपकी तरफ आना चाहते हैं कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी की चंगुल में फसे वें बट वो निकलेंगे वो तो फसे में 3D में लेकिन यूणिवर्स जिष्जर निकालेगा ना यूण निकालेगा कलेंग ट वरि मतस्ति कई बोलना कि प्लकर रुत आयो डाया घाया ज है ना वह तो इस ना क्लेंग मे में एय बार्टों यहांड होए हैं और आपके पास आने से डर रहे हैं पेन में है बहुत है ना और इस आपकी इस इस वाले रिष्टे में आने आने से डर रहे हैं आप वो जानते हैं कि यह सोल मिट कनेक्शन है फिर भी डर रहे हैं और फिर क्या है अप्सेशन की एनरजी में है गाईज वही तो कहा रही है आप से बहुत बुरी तरह से क्या कहते हैं बुरी मिसिंग वाली एनरजी मेरे को या फील हो रही है और उनको पता है कि यह मेरा सोल कनेक्शन है भही मैं इसको नहीं बूल सकता है या बूल सकती और किस कही ना कहीं आप अगर चक्रास वगरा कर रहे हैं तो आपकी कुंडली य करो दीशक्ति आपको थोड़ा संसेशन होता है इसमें स्पाइन में चुछिटियां सी चलती है यह है जो आसे कुछ रिंगरिंग के कुछ चल रहत आपकी कंडली ने शक्ती बिल्कुल को असेंशन के निने असेंशन आपका हो रहा तो वो कुणलीनी शक्ती जब आपकी होती है उपर आती है थाड़ाई और क्राउन चक्रा तक धिरे-दिरे होती है वो तो बड़ा पेन आपके पार्टनर को होता है काफी पजल सी उनकी एनरजी होती है ये देखिए आपके पार्टनर आपको विश्च मांगते हैं बट कहीं आपके सरेंडर भी करका है उनकी हीलिंग भदटत्य से चल रही है उन्होंने सरेंडर करका पूरा इश्वर पे और उनको पता है कि ये मेरी विश्पूरी होगी इसलिए उनको पास्ट की बातें बहुत याद आ रही है उनको समझ नहीं आ रहा है ये देखो आपके पास आन चाहते हैं आएंगे बिल्कुल आएंगे और आपसे मिटिंग होगी उनकी रिकंसलेशन का यहाँ पर एनरजी है बिल्कुल ये कार्ड यहाँ पर मैं रख रही हूं इसी रोके हैं ये कार्ड बहुत ही ब्यूडिवल कार्ड है रनिंग एं सेकंड चांस क्यों आया है यहाँ पर रिकंसलेशन एंड गोस्टिंग डिसपेरिंग एन इन्वीजिवल क्यों आया है क्यों क्या कि माइकल क्यों आया है जली बिताएगे येस पहले आपको उन्होंने धोका दिया भागे आपसे कही ना कहीं अब अगर आप ब्लॉक भी हैं तो वो चाहते हैं इस रिष्टे में बैलेंस बनाना इस रिष्टे में विक्टरी पाना इस रिष्टे को आगे बढ़ाना और वो कहीं न कहीं यह वाली दा चैरियोट मेजर अरकाना से काड़ है स्टार है बिलकुल आपके साथ ही होगा गाईस और टू अफ कप्स है याँपर टू अप कप्स के एनरजी है इस प्यार से तो भरे हुए हैं बिलकुल चला करा है दिमाग में चल रही है आपके लिए रिकंसलेशन चाहते हैं ऐस ऑफ स्वार्ड है यहाँ पर इश्वर चाहता है बिलकुल और ऐस का काड़ है एक न्यू बिक्निंग न्यू स्टार्ट आपके पार्टर की दरफ से आपके पाड़ी होगा किसी की पार्टर अगर भागे थे ब्लॉक किया था तो कहीं ना कहीं वह चीज़ें उनके दिमाग में चल रही है यह नेगिटिविटी जो भी थर्ड पाटी सब दूर होगी ऐसा नहीं है कि हर दिन एक जैसा नहीं होता चेंज तो होता ही है और परिवर्तन जीवन का नियम है ठीक है तो परिवर्तन तो प्रकरती में होता है तो इनसान तो फिर क्या इंसान की लाइफ में परिवर्तन होता है एक काड़ और लेती हूँ बिलकुल Wheel of Fortune ये जो पईया है न घूम रहा है और ये चक्रह चल रहा है और ये देखिए King of Wands के एनरजी में आपके पार्टनर बहुत लोगों के जो पार्टनर है missing वाली एनरजी में है Sun की Clarity में आएंगे Ultimate Happiness है इस रिष्टे में वो भी जानते हैं कि खुशी मुझे आपसे ही मिलेगी आप अपने जो पार्टनर के लिए बोल रहे हैं सोच रहे हैं वो आपके पार्टनर ठीक है आपसे ही उनको खुशी मिलती है आपसे ही वो एजुकेट हो रहे हैं आपसे ही के क चीज को सॉल्व करते हैं आप हीलिंग से सॉल्व करते हो वो मेडिटेशन और चक्राश बगरा नहीं करते हैं वो तो यूनिवर्स उनको वैसे ही हील करते हैं ठीक है तो संके वाली है संन आपकी लाइफ में आ रहा है ये बिलकुल आपके पार्टनर जो हैं बहुत अच्छ क्या लेंगे, फिल्कु जज्जमेंट आ रहा है गाई जब, उनको सच्चाई का पता है, जज्जमेंट आ रहा है, मैंटली बहुत सोच रहे हैं, ईश्वर की दरफ से जज्जमेंट आ रहा है, चूज वाइजली, फिल्कु चीजों को बहुत विज्टम से सोच रहे हैं, कि कै कैसे चला जाए कैसे इस रिष्टे को निभाया जाए कैसे किया जा सोलर प्रेक्सिस चक्रा उनका हील हो रहा है आप चक्राज करते हैं तो बिल्कुल वह प्लेयारिटी वाली एनर्जी है इटाफ एटाफ ट्याप्ड है एक फर्टनर हैं अब ही ठाटर थार्ट पर्ट गे वजह से बहुत ही अपनी ही दिमाग के फितूर है उनकी ठाट पावर है अपर अप डवले एट डल एट ऐ ग्रीमल तो यह और फक्लेंजीчи है इस यह आप शिर्ज이션 है एनर्जी है स realizar उनकी इ समझ रहे हैं कि मैं कैसे बहार निकलू इस जाल से इस थर्ड पार्टी से अपनी स्टंथ में वह आ रहे हैं और आपसे वह रीकंसलेशन का और वाव लाइट एंड सन 90 नमबर सन बिलकुल ये क्लारिटी मिलेगी सन या पर भी है वील ओफ फॉर्चून है ये क्लारिटी तो मिलेगी उनको ये हैपिनस आपकी लाइफ में आएगी गाईज डोंट वरी लूनर एकलिप्स तक आप लोग समल के रहे हैं क्योंकि एनरजी बहुत वियर्ड सी है आप बहुत समल के रही है रिस्पॉंड कीजिए रियक्शन नहीं देनी की जूरत है किसी को भी साइए बाबा से काड ले लेती है मेरे बाबा क्या कहते है आपको क्या गाइड करते हैं guidance क्या है साइए बाबा की life purpose को नहीं भूलना है life purpose आपने कहा था कि sole purpose कैसे करें कुछ भी कि किसी की भी किसी तरीके से भी किसी सुरूप में किसी भी रूप में किसी भी तरीके से आप help कर सकते हो बोल कर पैसों से खाना देकर किसी भी तरीके से आप help कर सकते हो सोल पर बजी है साही बबाब यह कहरें कोई भी negativity है कोई भी negative thoughts हैं आप लोगों की और कोई भी doubt है तो उनको क्या करना है कट करना है क्लियर करना है और कैंसल करना है कट क्लियर एंड क्लेंज all the memories and upsets of the past ठीक है एंड पावर बाबा की उदी लगाओ सर पर बाबा कह रहे हैं कि you are not alone I am with you in every situation बाबा आपके साथ हैं बाबा का नाम लो चैंट करो साइराम ओम साइराम तो बाबा की यह guidance है उनका अशिरवाद है और अभी के लिए इतना है गाइस अपना ध्यान रखें ख्याल रखें टेकर बाई God bless you all love you all जै माता दी